Hi everyone, welcome back to our channel KN ACADEMY और डिस्कस करते हैं लेटेस्ट हायरिंग ड्राइव्स के बारे में। उससे पहले मैं आपको दो अपडेट देना चाहता हूँ। एक आपका मॉर्निंग स्टार की तरफ से अपडेट है। मॉर्निंग स्टार में जिन्होंने अप्लाई किया था ऑलरेडी टेस्ट हो चुके हैं। सो एमडीपी एसोसिएट के इंटरव्यू के शेड्यूलिंग का मेल यहाँ पे स्टूडेंट्स को आ रहा है इस तरीके से। सो आपके डेट डिफरेंट हो सकते हैं। कुछ स्टूडेंट्स को थर्टीन का मेल आया है, जिस तरीके से आपका शेड्यूल हुआ है थर्टीन फेब को। सो आप अपने अपने जाके मेल चेक कर सकते हैं। मॉर्निंग स्टार के यहाँ पे इंटरव्यू का मेल स्टूडेंट्स को आना स्टार्ट हो चुका है। ओके, नेक्स्ट अपडेट है मिलीवन की तरफ से। बेसिकली जिन्होंने मिलीवन में अप्लाई किया था, एक कंपनी की तरफ से कुछ अपडेट आया है टेस्ट का। सो बेसिकली अगर आपने अप्लाई किया था प्रीवियस जो हमने हायरिंग डाली थी उसमें अप्लाई किया था, बट अभी रिसेंटली आप अप्लाई कर सकते हैं, एप्लीकेशन ओपन वगैरह है तो उसके लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आके आप अप्लाई कर सकते हैं। ओके, एंड यहाँ पे आपका 60 मिनट का बेसिकली कुछ ड्यूरेशन होने वाला है। सो इस वाले अपडेट को भी आप चेक कर सकते हैं अगर आपने अप्लाई किया था इस वाली कंपनी में तो। नेक्स्ट अब हम हायरिंग अपॉर्चुनिटीज पे मूव करते हैं। गाइस Blinkit की तरफ से एसडी के लिए बहुत अच्छी हायरिंग अपॉर्चुनिटी होने वाली है। इन Blinkit के एम्प्लॉयज ने इस हायरिंग को पोस्ट किया है। एंड आपका end of direct hiring opportunity इसमें क्या करेंगे, फॉर्म फिल करने के बाद आपको कुछ टेस्ट वगैरह देना पड़ेगा, लाइक आपको टास्क कंप्लीट करने, करने के आपकी इंटर्नशिप यहाँ पे स्टार्ट होने वाली है। सो गाइस इसमें क्या करना है, डायरेक्टली इस वाले फॉर्म को आपको फिल कर देना है, LinkedIn प्रोफाइल, कॉलेज नेम, सारी डिटेल्स को फिल कर नेक्स्ट आप करेंगे और भी डिटेल्स रेज्यूमे वगैरह अपडेट करके इस वाली हायरिंग अपॉर्चुनिटीज में आपको अप्लाई कर देना है, क्योंकि एज अ एसडी बहुत अच्छी हायरिंग ड्राइव होने वाली है। नेक्स्ट हायरिंग के बारे में बात करते हैं जो आपकी 3RI Technology की तरफ से होने वाली है। They are hiring for software engineer training. ये भी आपकी काफी अच्छी जॉब है, as a fresher software engineer आप काम करने वाले हैं। यहाँ पे आप लोकेशन आपका पुणे होने वाला है गाइस। इसमें आपका क्यू की फील्ड में काम होगा, थोड़ा सा इंजीनियरिंग की फील्ड में, लाइक टेक्निकल फील्ड में काम होने वाला है। फर्स्ट ईयर तक आपको 15 के पर मंथ मिलेगा, उसके बाद आपका यहाँ पे चेंज होएगा सीटीसी। ओके, सो बेसिकली सारी डिटेल्स यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसमें भी आप डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट हायरिंग के बारे में बात करता हूँ, जिसमें आप क्या करना है, एप्लीकेशन सबमिट नहीं करना है, अपना अपडेटेड रेज्यूमे आपको सेंड कर देना है। जो आपका है बफर जीरो की तरफ से, they are hiring for fresher software engineer आपका डेजिग्नेशन होने वाला है। फ्रेशर इसमें डेफिनेटली अप्लाई कर सकता है, वीवीटी के स्टूडेंट्स। जो आपका बैच है वो 15 से लेकर 21 बैच तक के स्टूडेंट्स है वो सभी इसमें एलिजिबल है। और जो एमसीए जिन्होंने कर रखा है वो आपके 23 बैच वाले स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं। बेंगलोर आपका जॉब लोकेशन होने वाला है। इस वाली मेल आईडी पे अपना अपडेटेड सीवी सेंड करना, सब्जेक्ट में क्लियरली मेंशन कर सकते हैं that you are applying for software training. Okay, so guys एक काफी अच्छी हायरिंग आपके लिए होने वाली है। नेक्स्ट मैं बात करता हूँ गाइस आपकी यहाँ पे हायरिंग अपॉर्चुनिटी है जो कि सॉफ्टवेयर इंजीनियर इंटर्न के लिए होने वाले है समर 2024। सो Acorns की तरफ से आपकी हायरिंग है, ये भी आपके लिए काफी अच्छी हायरिंग अपॉर्चुनिटी। इसके बारे में बात करते हैं क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। गाइस यहाँ पे आप पूरा देख सकते हैं क्या क्या आपको ऑफर मिलने वाला है, कौन सी टेक्नोलॉजी पे क्या आप वर्क करेंगे and what you will bring to so like eligibility criteria क्या है। सो प्रोफिशिएंसी कोई भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में टाइप स्क्रिप्ट, कॉटन, पाइथन, जावा और स्केला कोई भी एक नॉलेज आपको होना चाहिए। Understanding of DSA, data structure algorithm के आपको नॉलेज होना चाहिए, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की नॉलेज होना चाहिए। Okay, and version control, Git, Git, GitHub की आपको नॉलेज होना चाहिए। सो गाइस ये आपकी टेक्निकल होने वाली है as a software engineer intern. So guys इसमें डेफिनेटली अप्लाई कर देना अगर आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर की फील्ड में जाना चाहते हो। So as a S D and software engineer की इंटर्नशिप वगैरह सर्च कर रहे हैं, सो आप इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं।
नेक्स्ट हायरिंग के बारे में बात करता हूँ जो आपकी सॉफ्टवेयर डेवलपर की इंटर्नशिप होने वाले Grow VR की तरफ से बेंगलोर के लिए। एंड यहाँ पे सबसे बड़ा बेनिफिट वर्क फ्रॉम होम मिलने वाला है टेन के से लेके फिफ्टीन के and they are hiring for software developer. JavaScript, H T M L, C S and React J S की अगर आपके पास नॉलेज है then you can apply in this hiring opportunities. Okay, Bosch की तरफ से जो हायरिंग है वो है फुल स्टैक डेवलपर की, इसमें भी आप अप्लाई कर सकते हैं। This is full time opportunity. आपको रिलेवेंट अगर नॉलेज है, रिलेवेंट स्किल्स एंड एक्सपीरियंस अगर आपके पास है as a full stack development में, सो आप डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हैं। रिएक्ट जेएस वगैरह की एंड फिर वन स्टैक की आपको नॉलेज है, सो यहाँ पे सर्टिफिकेशंस वगैरह है तो आपके लिए बहुत ज़्यादा एडवांटेज होने वाला है, सो इसमें भी आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करते हैं गाइस यहाँ पे जो Data Analyst की हायरिंग अपॉर्चुनिटी है Oneorigin की तरफ से, बेंगलोर आपका जॉब लोकेशन होने वाला है। इसमें क्या है गाइस, जैसे कि आपको डेटा बिजनेस एनालिस्ट और Data Analyst की थोड़ी सी नॉलेज होना चाहिए, डेटाबेस की नॉलेज होना चाहिए, ईटीएल के जो फ्रेमवर्क्स होते हैं उसकी नॉलेज होना चाहिए, जावास्क्रिप्ट की नॉलेज होना चाहिए। सो एज अ Data Analyst आप यहाँ पे काम करने वाले हैं, सो इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट जो हायरिंग होने वाली है वो है आपकी गाइस यहाँ पे Direct Hiring अपॉर्चुनिटीज एंड इसमें दो कंपनी है, L4B Software, जिसमें आपकी इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटी है। डायरेक्टली आपको क्या करना है, इस वाली हायरिंग अपॉर्चुनिटी पे अप्लाई करेंगे तो डायरेक्टली यहाँ पे टेस्ट दे पाएंगे। एंड नेक्स्ट आपकी है चाकर इनोवेशन की तरफ से full time opportunity technical project lead, so इसमें भी आप अप्लाई कर सकते हैं। आपकी काइंड ऑफ Direct Hiring होने वाली है। आपकी नेक्स्ट हायरिंग अपॉर्चुनिटी होने वाली है Klevere Ai की तरफ से बैकएंड डेवलपर की job and this is full time opportunity and basic understand front end technology such as JavaScript, H T M L, C S S. Guys इसमें आपको फ्रंट एंड टेक्नोलॉजी और बैक एंड टेक्नोलॉजी का अगर आपके पास दोनों की नॉलेज है, back end programming language like Java की अगर नॉलेज है, पाइथन की नॉलेज है, तो आपके लिए बहुत एडवांटेज होने वाला है। सो वी वी टेक एंड जो ग्रेजुएट्स हैं, सो रिलेवेंट स्किल के साथ अगर आपके पास है degree then you can apply as a backend developer, इसमें भी आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट एक इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटी आपकी Nextgen की तरफ से फ्रंट एंड डेवलपर की इंटर्नशिप होने वाली है। एंड इसमें कौन कौन एलिजिबल है, फ्रंट एंड डेवलपर बेसिकली आपकी JavaScript, C S S, jQuery, debugging की नॉलेज होना चाहिए। So all engineering graduates, engineering students इसमें डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हैं। So guys I had discuss about the latest and multiple hiring opportunities, कुछ अपडेट के बारे में हमने डिस्कस किया है। So hit the like and subscribe to our channel and next video में हम और भी हायरिंग अपॉर्चुनिटीज के बारे में बात करेंगे। So thank you guys, thanks for watching.